मलाकी भवश्वक्त की पुस्तक अध्याय चार, मलाकी अध्याय चार, क्योंकि देखो वह दधकते भट्टे का सा दिन आता है, तब सब अभिमानी और सब दुराचारी लोग अनाच की खुंटी बन जाएंगे, और उस आने वाले दिन में वे ऐसे भस्म हो जाएगे कि उनका पता तक न रहेगा, सेनाओ के यहवा का यही वचन है, परंतु तुम्हारे लिए जो मेरे नाम का भह मानते हो, धर्म का सुर्य उदय होगा, और उसकी किर्णों के द्वारा तुम चंगे हो जाओगे, और निकल कर पाले हुए बच्छों की नाई कूदोगे और फांदोगे तुम दुष्टों को लदार डालोगे, अर्थात मेरे उस ठैराय हुए दिन में वे तुम्हारे पाओ की नीचे की राख बन जाएगे, सिनाओ के यहवा का यही वचन है, परे दास मुसा की विवस्ता, अर्थात जो जो विधी और नियम मैंने सारे इस्राइलियों के लिए उसको होरे में दिये थे, उनको स्मरन रखो, देखो, यहवा के उस बड़े और भयानक दिन के आने से पहले, मैं तुम्हारे पास एलियाह नभी को भेजूँगा, और वहा माता पिता के मन को उनके पुत्रों की ओर, और पुत्रों के मन को उनके माता पिता की ओर फेरेगा, ऐसा नहों कि मैं आकर पुत्रों को सत्यानाश करूँ,